Hello friends, welcome to my YouTube channel NCERT Dhamaka 98। आज हम आपको class ninth Hindi Kritika chapter five Kis Tarah आखिरकार मैंने Hindi में आया, जिसके राइटर हैं शमशेर बहादुर सिंह। एक ऐसी बात, एक ऐसा जुमला मुझसे कह दिया गया था कि मैं जिस हालत में था उसी हालत में और जो कुछ पाँच सात रुपए मेरे पास थे उन्हीं को लेकर दिल्ली के लिए पहली ही बस जो मुझे मिलती थी चुपचाप उसी पर चढ़ा और चल दिया। तय कर लिया कि हाँ, अब मुझे भी जो भी काम करना है करना शुरू कर देना चाहिए। दिल में, दिमाग में यही समाया हुआ था कि वह काम पेंटिंग है, इसी की शिक्षा अब मुझे लेनी है। और फ़ौरन उकील आर्ट स्कूल का नाम भर मैंने सुन रखा था, दिल्ली में कहाँ है यह पता ना था। खैर, किस्सा मुख्तसर कि मेरा इम्तिहान लेकर और मेरा शौक़ देखकर मुझे बिला फीस के भर्ती कर लिया गया। मैंने दो तीन जगहों के बाद करोल बाग में एक लंबे सड़क पर एक कमरा लिया और रोज़ाना वहाँ से कनाट प्लेस को सुबह ही क्लास में पहुँचने लगा। यह है शमशेर की एक कलाकृति। रास्ते में कभी कभी चलते चलते ड्राइंग भी बनाता और कभी कभी या साथ साथ कविताएं भी लिखता। इसका ज़रा भी ख्याल या वहमो गुमान ना था कि ये कविता कभी प्रकाशित होगी। बस मन की मौज या तरंग या कोई टीस थी। चुनाचे अंग्रेजी में जैसे भी कुछ और उर्दू में लिखता और हर चीज़ और हर चेहरे को बगौर देखता कि उसमें अपनी ड्राइंग के लिए क्या तत्व खोज सकता हूँ या पा सकता हूँ या पा सकता हूँ पा सकूँगा। आंखें थक जाती थीं, बहुत थक जाती थी, मगर उस खोज का हर चीज़ और चेहरे और दृश्य या स्थिति और गति का अपना विशिष्ट आकर्षण कम ना था। बस आंखों की ही मजबूरी थी। कभी कभी तेज बहादुर कुछ रुपए भेज देते थे या साइन बोर्ड पेंट करके कुछ सहारा कर लेता था। मेरे साथ एक पत्रकार महोदय भी आकर रहने लगे थे। महाराष्ट्री बेकार थे। तीस चालीस में तीस चालीस के बीच में वह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के हॉस्टलों का कभी कभी जिक्र करते। Allahabad my weakness. अंदर से मेरा हृदय बहुत उद्विग्न रहता। यद्यपि अपने को दृश्यों और चित्रों में खो देने की मुझमें शक्ति थी, मगर अंदर से दुखी था। पत्नी का ध्यान टीबी से हो चुका था। दिल्ली की सड़कों पर अकेला, एकदम अकेला, और बस घूमता घूमता कविताएं घसीटता या स्केच और अपनी खोली में आकर अपना अकेलापन खोकर बोर होता।
मेरे कवि मित्र और बीए के सहपाठी नरेंद्र शर्मा एमए कर चुके थे और दिल्ली में एक बार उनसे मुलाकात भी हुई थी। पता नहीं वह कांग्रेस की राजनीति से संलग्न थे या कोई पत्रकारी वसीला खोज रहे थे। तभी एक बार बच्चन स्टूडियो में आए। क्लास ख़त्म हो चुकी थी, मैं जा चुका था। वहाँ एक नोट छोड़ गए मेरे लिए। मुझे नहीं याद कि मैं उसमें क्या लिखा उसमें क्या लिखा था, मगर वह एक बहुत मुख्तसर सा और अच्छा सा नोट था। मैंने कहीं बहुत गहराई से अपने कृतज्ञ महसूस किया, अपने को कृतज्ञ। मेरी बहुत ही बुरी आदत है पत्रों का जवाब ना देना, चाहे सैकड़ों जवाब बाज पत्रों के मन ही मन लिख लिख लिखाकर हवा में सांस के साथ बिखरता हूँ कई दिनों तक। तो मेरे इस मौन की उपलब्धि मेरी कृतज्ञता को व्यक्त करती हुई एक कविता उभरी, अंग्रेजी में एक सोनेट। मगर उनको लिख देने के बाद मैं जवाब उनको गोया भेज दिया। कई महीनों कई महीने निकल गए और घटनाचक्र से मैं देहरादून आ गया। अपनी ससुराल के केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट्स की दुकान पर कंपाउंडरगिरी सीखने लगा और अच्छी खासी महारत मुझे टेढ़े मेढ़े अजूबा इबारत में लिखे नुस्खों को पढ़ सकने की हो गई। उसी वर्ष गुरुवर श्री साधारण शारदा चरण जी उकील ने देहरादून में ही पेंटिंग क्लास खोल ली थी। मेरे सौभाग्य से वह बंद हो गई। मैं अक्सर सोचता था कि कविता और कला की दुनिया में जो अब तक मेरी एकांत दुनिया रही थी, किसी से उसे गरज तक गरज नहीं और अब भी बहुत कुछ वैसी ही बात है। अब मैं कहाँ हूँ? मेरी आंतरिक दिलचस्पियों से किसी को दिलचस्पी नहीं थी और मैं मुँह खोलकर कुछ नहीं कह सकता था किसी से। अपने से बड़ों का, गुरुजनों का अदब लिहाज, उनके सामने मुँह ना खोलना शायद मेरी गुट्टी में पड़ा था। अपनी बहुत ही आंतरिक एकांतता का मैं अभ्यासी हो तो हो गया था, मगर अंदर से बहुत खिन्न और दुखी था और परिस्थिति के साथ सामंजस्य बैठाने की कोशिश कर रहा था, कर्तव्य जहाँ तक हो सकता था। ऐसे में न जाने क्यों एक दिन यूँ ही वह सोनेट मेरे मैंने बच्चन को पोस्ट कर दिया। बच्चन गर्मियों की छुट्टियों में सन थर्टी सेवन देहरादून आए। ब्रजमोहन गुप्त के यहाँ ठहरे। इत्तेफाक देखिए कि यही अब डॉक्टर ब्रजमोहन गुप्त मेरे भाई के मित्र और उनके पिताजी मेरे पिताजी के पड़ोसी और मित्र रह चुके थे। देहरादून में भी ब्रजमोहन के साथ बच्चन डिस्पेरिसी डिस्पेर में आकर में आकर मुझसे मिले, एक दिन मेहमान भी रहे। वह बच्चन की शुरू की धूम का जमाना था। प्रबल झंझावात साथी देहरादून के उसी साल की यादगार है। किस जोर की आंधी आई थी, उफ, कितने बड़े बड़े पेड़ बिछे पड़े थे सड़कों पर, टीन की छतें ही छते की छतें उड़ गई थीं और बच्चन उसी आंधी बारिश में एक गिरते हुए पेड़ के नीचे आ जाने से बाल बाल बचे थे। हम सबका सौभाग्य। आज मैं स्पष्ट देख रहा हूँ कि जो तूफान उनके मन और मस्तिष्क की दुनिया में गुजर रहा था वह इससे भी कहीं प्रबल था। पत्नी वियोग हाल में हुआ था और कैसी पत्नी का वियोग जो इस मस्त नृत्य करके शिव की उमा थी। आत्मा से अर्धांगिनी, निम्न मध्य वर्ग के सन थर्टी के भावुक आदर्शों और उत्साहों और संघर्षों की युवा संगिनी। मैं कल्पना ही कर सकता हूँ कि वह कवि के लिए क्या कुछ ना रही होगी। एक निश्चल कवि जिसके आर पार आप देख सकते हैं, बात का धनी, वाणी का धनी, हृदय मक्खन, संकल्प फौलाद, ऐसे व्यक्ति की साथी। एक और बरखा की याद आ गई, इस देहरादून की सी नहीं मगर भरी बरसात की झमाझम बरखा। इलाहाबाद की गाड़ी पर पहुंचना था, रात का वक्त, मेजबान इसरार कर रहे हैं, भाई इस वक्त कुली ना तांगा, कैसे जाओगे, सुबह तक रुक जाओ। मगर नहीं, बच्चन ने बिस्तर कांधे पर रखा और स्टेशन की तरफ रवाना हो गए। वहाँ पहुँचना था, वक्त पर पहुँचे। इलाहाबाद मुझे बच्चन ही खींचकर ला सकते थे, कोई इस संभावना की कल्पना भी नहीं कर सकता, मैं स्वयं नहीं। और उस पर मैं बच्चन को तब जानता भी कितना था, बराए नाम, मगर उस परिचय के जितने भी क्षण थे सटीक थे। वो मात्र क्षण ही आजकल की तरह ही मैं बहुत कम नहीं आता जाता या किसी से मिलता जुलता था। मुझे इसकी कभी कोई ज़रूरत सी ना महसूस हुई। शायद ऐसा वहम मुझे था, जो वहम ही था कि मेरी निजी एकांत की दुनिया में मेरे साथ चलने वाला कोई नहीं और हो क्यों। खैर, ये thirty six, thirty seven, thirty seven, thirty eight के साल थे। जी हाँ, तो बच्चन ने मुझसे कहा, तुम यहाँ रहोगे तो मर जाओगे, चलो इलाहाबाद और एमए करो इत्यादि। और हमारी दुकान पर बैठने वाले देहरादून के प्रसिद्ध डॉक्टर मुझसे कह रहे थे, तुम इलाहाबाद जा जाओगे तो मर जाओगे, मगर मैं तो देख चुका हूँ, देख चुका था, था कि फेफड़े के मरीजों के लिए, गरीब के लिए वह क्या नुस्खा लिखते थे, कैल्शियम lactate three times a day. Calcium lactate उन दिनों दो आने में एक आउंस आता था। मैं अपने दिल में बेफिक्र था। इलाहाबाद आया तो बच्चन ने क्या किया? बच्चन के पिता मेरे लोकल गार्जियन के खाने में दर्ज हुए। उन्होंने उर्दू फ्रांसी की सूजी नज़मों का एक संग्रह सूफी उन्होंने उर्दू फ्रांसी की सूफी नज़मों का एक संग्रह बड़े स्नेह से मुझे दिया था। वह आशीर्वाद अरसे तक मेरे साथ रहा और एक अर्थ में अब भी है। और बच्चन ने एम ए प्रीवियस और फाइनल के दोनों सालों का जिम्मा लिया और कहा, देखो, जब भी तुम इस काबिल हो जाओ, यानी तुम्हारी नौकरी लग जाए, तब वापस कर देना, चिंता मत करो। ना इस काबिल हुआ और ना मैंने चिंता की। प्लान यह था कि मैं किसी तरह एक काम का आदमी बन जाऊँ। उनके स्वयं अंग्रेजी में फाइनल कर लेने, दस साल की मास्टरी के बाद और बीटी कर लेने के साथ साथ में भी यूनिवर्सिटी से डिग्री लेकर फारिग हो जाऊँगा, ताकि कहीं पैर जमाकर खड़ा हो सकूँ। सो कहाँ होना था? कहीं ना कहीं यह बात पिताजी की सरकारी नौकरी को देखकर मेरे दिल में बैठ गई थी कि मैं नौकरी नहीं करनी है। मैंने कभी कोई तर्क वितर्क अपने आप से नहीं किया। मेरा ख्याल है अब मैं साफ साफ देखता हूँ और कह सकता हूँ कि यह बस घोंचूपने की हद है और पलायन। हिंदू बोर्डिंग हाउस के कॉमन रूम में एक सीट मुझे फ्री मिल गई थी और पंत जी की सहज कृपा से मैं कभी नहीं भूलूँगा। इंडियन प्रेस से अनुवाद का काम। अगर सचमुच कोई बात मेरी समझ में आती थी तो वह एक यही थी कि अब मुझे कविता, हिंदी कविता गंभीरता से लिखनी है, जिससे कि मेरा रब्त बिल्कुल छूट चुका था। भाषा और उसका शिल्प लगभग अजनबी से हो चले थे। आखिर हिंदी फास्ट फार्म तो मेरी कभी नहीं रही थी और घर में खालिस उर्दू के ही वातावरण में पला था। बीए में उर्दू का एक ही विषय लिया था। गज़ल मेरी भावुकता और आंतरिक अभावों का अपने तौर पर भली बुरी एक मौन साथी थी। जैसी भी कुछ थी अपनी थी। शायद विषयांतर हो रहा था, मगर बच बच्चन ने बच्चन मेरे जिस साहित्य मोड़ मेरे हिंदी पुनर्संस्कार के प्रमुख कारण बने, मैं उसको यहाँ कुछ स्पष्ट करना चाहता हूँ। एक बार पहले ही सन थर्टी थ्री की में थर्टी थ्री में प्रीवियस का इम्तिहान दिए बिना ही यूनिवर्सिटी छोड़कर जा चुका था, मगर तब तक कुछ रचनाएँ सरस्वती और चाँद में छप चुकी थीं और बच्चन के अभ्युदय में प्रकाशित मेरे एक सोनेट को पसंद किया था और कहा था कि वास्तव में यह खालिस सोनेट है, यद्यपि मुझे उनसे मतभेद है।
बहरहाल तो सन थर्टी सेवन में भाषा यानी Hindi मुझसे छूट चुकी थी। अभिव्यक्ति का माध्यम या तो अंग्रेजी था या उर्दू गज़ल। हाँ, आज एक बात के लिए मैंने अपने पछाई सीधे साधे जाट परिवार और अपने और अपने बचपन के युग को धन्यवाद देता हूँ कि किसी भाषा को लेकर कभी कोई दीवार मेरे चारों तरफ खड़ी ना हो सकी जो मेरे हृदय या मस्तिष्क को घेर लेती। अफसोस इतना है कि मैं जमकर कोई साधना भाषा या शिल्प की नहीं कर सका। Hindi ने क्यों मुझे उस समय अपनी ओर खींचा, इसका स्पष्ट कारण तो मेरी चेतना में निराला और पंत थे। उनसे प्राप्त संस्कार और इलाहाबाद प्रवास और इलाहाबाद के Hindi साहित्य वातावरण में मित्रों से मिलने वाला प्रोत्साहन। और Hindi आज भी अपनी ओर खींचती है, बावजूद कम से कम मुझ जैसों को दुखी और विरक्त करने वाले अपने संकीर्ण सांप्रदायिक वातावरण के। बचपन बच्चन इस वातावरण को आज मर्दानावार झेल ही नहीं रहे हैं। अपनी कविता में उच्च घोष से बार बार बता ही रहे हैं कि यह वातावरण किसी भी जाति के Sanskrit इतिहास में एक ऐसी हीन संकुचित मन स्थिति का द्योतक होता है। मगर सन थर्टी सेवन में मेरा हाल था जैसे मैं फिर से तैरना सीख रहा हूँ। तीन सालों में बहुत कुछ भुला चुकने के बाद मेरी अंतर्चेतना का यही स्वर था कि बच्चन शायद मुझे इसलिए इलाहाबाद लाए हैं। वह मैदान में उतर चुके थे, बस जरा आर्थिक रूप से निश्चिंत हो जाने की देर है। बहुत से बहुत एक साल, और मुझे भी मैदान में उतरना है अपने तौर पर। मुझे भी कमर कस लेनी है। यही भाव मात्र मेरे मन में स्पष्ट था और मुख्य और कोई भाव नहीं। मुझे याद है कि बच्चन एक नई स्टेज का प्रकार मुझे बताता है। चौदह पंक्तियाँ और तुकों का प्रभावकारी विन्यास, बीच बीच की अनेक पंक्तियाँ अतुकांत मुझे बहुत आकर्षण लगा था। वह प्रकार मेरे तबीयत पर जोर डालकर उस प्रकार में रचना की बच्चन को नहीं मालूम, मालूम किसी को भी नहीं, क्योंकि कभी छापी नहीं। बच्चन के लिए तो वह कविता एक का एक बंद था, मेरे लिए वह एक बंद पूरी कविता हो गई। मगर मैंने जो लिखा वह वस्तुतः सोनेट से अलग रूप न ले सका। बच्चन ने तब तक उस अपने नवीन फॉर्म पे कोई कविता न रची थी। खैर, बच्चन ने निशा निमंत्रण की कविताओं के रूप प्रकार ने ही मुझे आकृष्ट किया। मैंने कुछ कविताएँ उस प्रकार में लिखने की कोशिश की, मगर मुझे बहुत मुश्किल जान पड़ा। नौ पंक्तियाँ, तीन स्टेज, प्राय सभी कवि उस छंद में लिख रहे थे। मुझसे नहीं चला। अग्रे कुछ पंक्तियाँ इस अभ्यास में शायद बुरी नहीं उतरी। निशा निमंत्रण के कवि के प्रति मेरी एक कविता, जिस पर पंत जी के कुछ संशोधन भी हैं, रुबाब काल में किए हुए, मेरे पास आज भी अप्रकाशित सुरक्षित हैं। उसका भी बच्चन को पता नहीं। मैं अपने कोर्स की ओर ध्यान नहीं दे रहा था। इससे बच्चन को।
क्षोभ था। अंततः मेरे मन में भी एक एक स्थायी संकोच। खैर, दो साल पूरे करके आखिर फाइनल का इम्तिहान मैंने फिर भी नहीं दिया। बच्चन के साथ एक कवि सम्मेलन में भी मैं उसी साल गया था, शायद गोरखपुर। मैंने देखा कि कविता में मेरा नया अभ्यास निरर्थक नहीं गया। सरस्वती में छपी एक कविता ने निराला जी का ध्यान आकृष्ट किया और कुछ निबंध भी मैंने लिखे। रुबाब ऑफिस में प्रारंभिक प्रशिक्षण लेकर मैं बनारस हंस कार्यालय की कहानी में चला गया। निश्चय ही हिंदी के साहित्य प्रांगण में बच्चन मुझे घसीट लाए थे। आज मैं स्पष्ट देखता हूँ कि मेरे जीवन के इस भरपूर्ण और कैसे आकस्मिक मोड़ के पीछे बच्चन जी वह मौन सगत प्रतिभा रही है जो दूसरों को नया पार्थिव जीवन देने की नैसर्गिक क्षमता रखती है। बच्चन से मैं हमेशा ही प्राय दूर ही दूर रहता था, रहता आया हूँ। यद्यपि दूर और नज़दीक की मेरी अपनी परिभाषा है। बहुत सी अनुपस्थिति चीज़ें मेरे लिए उपस्थित ही के समान है और उपस्थित अनुपस्थित के। और मैं बहुत नज़दीक आने, बहुत मिलने जुलने, चिट्ठी पत्री आदि में विश्वास नहीं करता। बच्चन इसलिए मेरे काफ़ी करीब रहे, मगर बे मगर बेसिकली उसी तरह जैसे एक कवि अपनी रचना के माध्यम से अपने क, करीब रहता है, उसके साथ रहता है जिससे हम कभी नहीं मिलते या मिल चुके मिल सकते मिलते या मिल सकते। युगों का व्यवधान होने के कारण ये युग एक ही जगह प्रस्तुत भी हो सकते हैं, अतः मिलने या मिल ना मिलने के का कोई अर्थ नहीं बैठता। इसी तरह बच्चन अपने व्यक्तित्व बहुत ही बहुतों की तरह मेरे भी नज़दीक हैं और यह एक बिल्कुल सहज और सामान्य है और स्वाभाविक भी बात है। इसका सहज, स्वाभाविक और सामान्य होना मुझे अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि वह मुझे अपनी जगह पर मुक्त ही रखता है। मेरा अनुमान है कि और भी सैकड़ों व्यक्तियों का ऐसा अनुभव हुआ होगा। अनुमान ही क्यों, मुझको मालूम है कि हुआ है। मैं अपने इस अनुभव को विशिष्ट और विशेष नहीं मानता। वस्तुतः ऐसा कुछ विशिष्ट या विशेष दुनिया में नहीं हुआ करता। बच्चन जैसे लोग भी दुनिया में हुआ करते हैं और वह हमेशा ही ऐसे होते हैं। असाधारण कहकर मैं उनकी मर्यादा कम नहीं करना चाहता, मगर यह साधारण और सहज प्राय भी है। बात अजब है मगर सच है। Thank you. इसी के साथ हमारी आज की वीडियो यहीं कंप्लीट होती है।